नमस्कार मी स्नेहा अपन पाताय साम टिवी साम संजीवनी या अरोग्य विशेश कारे क्रमा मधे तुमा सग्यांस स्वागत साइबर नाइफ रेडियो सर्जर यानी रेडियेशन ओन्कोलोजी या विशार अपन चर्चा करना रहोत या विशेश आनून किना रहोत नमस्कार अने खुब खुब आभार माला इथे बोलो ले बदल तर अपन चर्चला सुरुवात आज करूशक्तो नकी सापन सरान करना बरस जानून घेणा रहोत या विशेई मातर तया दोक्टर भूशन जाडे यांची थोड़कयात ओलख करून देते तन्ता थोड़कयात परिच्चा देते दोक्टर भूशन जाडे हैं पुन्यातिल ससुन रोड इथा असलिया रूबी हॉल क्लिनिक चा डिपार्टमेंट ओफ साइबर नाइफ रेडियो सर्जरी आणी रेडियेशन ओनकोलोली से चीफ कंसल्टेंट डॉक्टर आणी डायरेक्टर सुधा आहेत पुन्यातिल सर्वोत्तम अगरगण्य रेडियेशन ओनकोलोजिस्ट पैकी एक महणुन ते ओलखले जाता तसस गेलात सवदा वर्शान हुन अधिकाल ते वैद्यक्यक्षेत्रात रुगुणान ना सेवा पूर उतात सलातर मगाता चर्चेला सुरुवात करुया आणी जान जावड पास एक 5th, 6th standard पासून हा कुड़ो तरी आणी आता तर आपन सगी केड़ेशा शब्दा वा पर तो रेडियेशन पन हा एक जंडरीक शब्दा है रेडियेशन मंजे इनेमका इलेक्ट्रो मैगनेटिक वेव जस्ता जा कही प्रमानत एनर्जी क्यारी करता था आणी किति प्रमानत था एनर्जी कैरित तत यहा नुसार्ते नचे दोन प्रमोखया ने बहाग बढ़ता था एकल आपडमतों नॉन आ आइनाइजिंग रेडियेशन और दुसरा ओपन आइनाहीं लासन।। आणि आईनाएजिंग रेडियेशन जा कुटले भागावर कि वा जा या जी अटोमिक स्ट्रक्चर्स ला थोड़ सा बदलने ची ताकत त्याला आईनाइज करने ची ताकत त्या आणि त्या आईनाइजिंग रेडियेशन मारफद आपन काही तरी ट्रीटमेंट करतो नित्या काहितरी विशिष्ट मशेन्स तंतरद्न्यान आणि शिक्षन लगता आणि त्या फील्ड ला कैंसर ट्रीटमेंट चे त्या फील्ड ला पन रेडियेशन थेरपी कि वा रेडियेशन अंकलोजी असा मनतो अरड़र तुमी मनालाद कि आता करकर होगान मधे प्रामुख्यन रेडियेशन थेरेपी वा परली जाते, मातरा कोन दे प्रकार्चा करकर होगान मधे ही तेरेपी वा परली जाते हैं? रेडियेशन थेरपी ही कदाची शंबर वर्ष जुनी ट्रीटमेंट आए, मन्जे सर्जरी अपला अरुविदा मादे पंड सर्जरी जा उल्ले के लेला है, कीमो थेरपी ही प्रामुख्याणी नवीन ट्रीटमेंट आए, पंड दोखांचा मधात, मन्जे रॉंजे या शास् नवीन ट्रीटमेंट आए, कीमों प्रामुख्याणी बिचार विचार के ला नी प्रामुख्याणी भार्ता जर आपन विचार किला तर सग्ड़्याज प्रकार चास ओलीड त्यूमर्स ला मजे आपनड सॉलिड अनी लिक्विड अज़ दोन भागान मादे ब्लड कैंसर ल और एक जो मुखाच जो आपना कैंसर मनतूरै तब रिडिशन थेर्य थेमी दो हूआ हेड़ा इंडेझ रिडयों फिर्ल डाजता धूर रिडिशन लगत्कों कि澹 को जो प्रत्यक बेश्बन ब्रेस्द tua घंद हैं लागता. करन्कि रीटमेंट करन। लिएकाश ग्मोरीतिमेंट पूरुन रीटमेंट कहीं भाग सर्जरी और कवर्डने कहीं आला। भाग रीडियूट्टिरिचन दोडरेपज दोडरेंए। त्रौरीतिमेटिसों पूररेंट कौल इफ़ लाइफ चांगला करें। आप्टिमाप ऑंकोलोजिक आउटकम अचिव कर शक्तों और साइड इफेक्ट आपन कमेठी हो शक्तों त्या मुझे रेडिशन से वापर दिवसें दिवस चांगला प्राकारत हो और नविन नमीन धंत्रत ध्यानें तेची साइड इफेक्ट कमी करता ले ले आपन एकली अटर्शन हो ज़से रेडिशन कुछ हो जबार नेचा फोन गनाटर्शन कर थेड़न करें प्रामानागं भदाए तूमिया खान अचिव संपली करता है रेडियो सर्जरी मिश्री विश्री भदा चानूं रोर्ण विए शर्जरी या शब्दा में शर्जरी आलेला है, और शर्जरी अपलाया मनात अनस्थेशिया, और अपरेशन थेटर, ताके, कोई तरी चाकु नी उगणनार, और काई तिशु बाहर काड़ा जानार है एक समझ आहे अपलेला, जो करेक्ट आहे, और शर्जरी या अशिछ रेडियो सर्जरी मतले है, और यह नेमकाई ची इवोलूशन कचे ताला ही सम्मझ घरजेचा है, जो ब्रेन ट्यूमर मांजे लार्स लेक्सल नावाचे एक नूरो सर्जर्ण होते है, एक पन्नास चा दशकान मदे, तर तेवा काही ब्रेन ट्यूमर चे इतक्या कठीन लोके तो शब्द रेडियो सर्जरी अगरी मा खड़ू होते जशे डिवल्ब्मेंट जाले हा बैए नावा तो यह नवाता ड्रेडियो चे द्क्रॉच्याई लाचे नावा येस न गेले है ओ रेडियो सर्जरी से ब्लु गरेकरी सोची डिवलोपूध गुलोन ख़रे है लेकिध प्रश्णफार मोठा होता है कि आपन एक प्लान के लागी थे आपन या भागाला रेडिशन देना है पन तो नेमका भाग मेंदू मदे कुठे आए हे लोकलाइज करना कठीन होता और तीजी लोकलाइजेशन सिस्टम डेवलप जाली ती स्टेरियो टैक्टिक सिस्टम स्टेर तीजी दिवाइड दोजेश मदे टीटमेंट देली तरहाव रेडियो थेरपी स्टेरियो टैक्टिक रेडियो थेरपी मग हलुड जसा डेवलप मशीन होत गेला ब्रेंस वोडून लंग्स प्रोस्टेट कि वा लिवर त्युमर मदे पन तैसा वापरत वाड़त गेला अट सग्डे नावा एक फिलोसफी ला फॉलो करतात जी फिलोसफी है खुब कनफॉर्मल हाई डोज रेडियेशन एका पर्टिकुलर भागाला ट्यूमर चा भागाला देने जैने कुरून इकड़े तिकड़े रेडियेशन चा कही डोज न जाता साइड इफेक्ट न होता अप् कोन ते लिए तद्निया करतात यावशे ही सद्धा दनागा इसा फुटली अशी ही ट्रीटमेंट जैस्त जाम्दे कुप कुप प्लेक्सितीस असथा ति एका वेक्तिला कि वा एका सें फ्रैटर नेरिचा दोन तीन वेक्तिला मिलून करता इतने तुमला अब एगवगरी फ टेक्नोलोजीस आसता पर आट गेजिएंगे क्लिनीशन जवा तुम्ही ब्रेइन रेडियो सरजरी करता त्याथ तुमाला नियुरोकी ज़ा रेडियो नियुरो फिजिशन बड़ा को तो बारस दा किसकत ट्यूमर अडाट नियुरो रेडियो लोजिस्ट चाउप गोतो इंट डोक्टेर नेम क्या कोनदे आ alone मर्पन ए साइबरनाइफ रेडियो सरजरी वापरू शकता पैक शो साइबरनाइफ रेडियो सरजरी में जिया भिखा टला आपन रोभों सर्जरी को इब बाहिप गाणर रेडियो सरजरी को मनतो प्रामुख्याने रेडियू सरजीरी सा कॉंसेप्ट जरी मेंदू पासुन के ब्रेन ट्यूमर पासुन सुरू जाला तरे अच्छा तरकेला आपन बोडी चा सगल्याच वयाँ मदल्या काही कैंसर मांजे सगल्याच कैंसर आपन तरीटमेंट डियू शकत नहीं पंट तर प्रामुख्याने जर आपन ब्रेन चा विचार केला तर नौन कैंसर ट्यूमर मेंजे मेनिजियोमाज अकॉस्टिक श्वानोमाज पिटूटर अडियूमाज याला पन प्रामुख्याने साइबरने फिरेडियू सर्जरी चा उप्योग होतो उधार नारत बेसकल ही जी लोके बारेज दा सर्जिरी जाले नंतर चोटा ट्यूमर रहा तो जला बन रेसिडूर तो बरेज दा तो ट्यूमर मेंदूला चिपक लेला आस्तों क्यों त्यूमर काण्या मदे बरी रिस्क था सो मैक्सिमल सेफ रिसेक्शन हां एप्रोच निरो सर्जन घेता कि जितका सोपया प ब्रें मेटास्टासिस अंधर जर्णाश करेंधार काण जर्णा था नहीं जांटे साथ केंसरा न रहा हाओ हैसटेश्ची जिए त्रीट्मेंट जहां चान तर्डब्र त्रीट्मेंट हैं अंतर परत्रीकर जाले जाना परत्रीडी शेक्राजा तो बंढ रेगूलर जाला आपन आट्रीरो वेनस मालफॉरमेशन रक्तव हैन्यां चा अपरीपपो जालो तयाला पन रेडियो सरजरी दवारे आपन रीट करूँ शक्तो तयान अंतर प्रामुख्याने अता नवीन नवीन तंतर ध्यान क्यों नवीन रिसर्च होता है कि मुवमेंड डिसॉर्डर् प्रामुख्याने अवजून इतक जासता प्रगत नहीं आए पन ते सोड़ून बाकि सग्डा ट्यूमर्स अनी नौन ट्यूमर्स कंडिशन मादे रेडियो सरजरी खुब आपर ले जाते है अचा ड़क्टर तुमी जार्थी महंटा कि थोड़ी फार ख्लिष्ट गुंता ग अचा मशिनरीज अपन ठोड़कात मोनिया वापर ले जाता त्या सुद्ध्यान अकिष्पार अधुनिक असतिल अधुनिक अधुनिक मनना ही त्याला कदा ची द्योग गेरा हील जासा रेडियेशन थेरभी सेंटर सस्ता जिते लिनर अक्सलेर दावाचे एक मशीन असता ब अगी त्यान दौस के अधुनिक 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 इतुप सेलगत बायाँ त्या रेडियो सेंटर्कों अधुनिक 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 अधेибо सेल अध्ये त्या काई थीव साधी mlás जी अधुनिक अधेल्या जीड der चाई बारी अस्त कर देडिवीं आत रामु किया ने जवा वह वक्त ब्रेण ट्यूमर ट्रीटमेंट गोस्त असेल तर गामा निफ ऐ अंत्रणा यह को ट्यूमरी आजी डेडिवीं दो डेडिवा है वमेड़ी ए ट्रीटमेंड यह पर कर चेल ने में पर आपन कि रियल टाइम मदे करूं शक्ते रोबोटिक पदे दिनी त्यों आपन साइबर नेफ या इंतर्नेट चा डेडिकेटिट सिस्टम चा वापर करतो आणि ही रोबोटिक प्रिसीजन आपन समनतो आपन किती सारा मैनिफेक्टरिंग सिस्टम में आपन रोबो यूज करतो है कि एक कारी दुसरी कारी ह पार अजायओ कर शारा मैiplिट विवान चा डता डूबोटिक प्रिसीजन आपन रोबोटिक हां कार आज आटटिक प्रिसीजन आपनो आपन आपन बापर था यृक्पॉटीर के मियूद्य मुन्त्यवत साइबर नैफ रेडिविघ कनी सर्जरी मादी परीम् मत्रत आधी सामसंजी वनी मदे एक चोटा सा ब्रेक के हुए ब्रेक में तर सामसंजी वनी मदे आपला स्वागर डॉक्टर भूशन जाड़े आपला सुबत आहेत रेडियेशन ओनकल और दिस्तांचा करना आपन साइबर नाइफ रेडियो सर्जरी विश्याई याणि ताचा फाइदे विश्याई जानों गेतो है डॉक्टर ही जी सर्जरी आहे साइबर नाइफ रेडियो सर्जरी याँसे फाइदे आपला ला कसे विश्याद करता है तिलो जसा आपड रेडियो सर्जरी आपन एक पास मिंटे जहीं दहार मिंटे बोलो यामदे एक गुश्टर प्रमुखने लक्षत आली असेल कि रेडि आपड़ा फार गरज अस्ते कि त्याच्शा एक्ऊरेसी मेंटेन भावी कि अपन रिट्मेंट करताना हाइडोस प्लान केला और तो डोस त्या पर्टिकुबर ट्यूमर लाकिवा त्या पर्टिकुबर भागाला नह जाता कि वाद जातास थोड़ा आजो बाजो लापन तो स्प्लिट जाला स्पिल जाला कि वा मुवमेंड मुणे तो ट्यूमर त्या ठीकानी ना राता दूसरी कड़े जावन नॉर्मल टीशु त्या ठीकानी आला तो अधर्वाइस आपन कहीं तो डियर्शन थेरभी मश्न मदे इमेज गाइड़न्स असता आपन पेशन मशिन वर प्लान अंतर आपन प्लान एक्सीक्यूट करना रहो त्या गोराग आपने सब्सक्राइब करते हैं तो साइबर ने प्रामुक्याने काई करते हैं और्थोगोण एक्सरेइस की वा रेस्पिरेटरी मोशन मैनेजमेंट यह प्रकार चे कोर्रेलेशन मॉडेल्स तैननी वर्शन वर्शन चारिशन डेवलोप के लिए त्याम अपन रियल टाइम मदे त्या ने रियल टाइब करते हैं तो स्ट्रेशन डेशन डेशन डोस आजू बर्जोलाज़न साइड एफेक्ट वनाजी शक्के था फार कमी होन जाते अच्छा पाण अविशिष्ट ट्यूमर सविशे बोलिया डॉक्टर ब्रेन ट्यूमर मतला बरे ज़ना घाबर ता आणि एक व ब्रेन ट्यूमर मतले हैं ब्रेन कैंसर और नौन कैंसर अच्छा अच्छा अपन जवा ट्यूमर मनतो जा अपला डोक्या मतले क्या मना मतले सरड पहला प्रशन है तो कि ब्रेन ट्यूमर मंजे ब्रेन कैंसर अच्छा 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 करता है तो त्या मोले ब्रेन ट्यूमर यानी घाबरने चे अजिबात गरज नहीं साइबर ने फ्रेडियो सरजरी सिस्टम ही खूब अतीशे उत्तम रित्या अचूक रित्या ब्रेन ट्रीटमेंट करू शकतो अफकोर्स खूब प्रकार त्या मदे आहे खूब डिटेल डिसके ब्रेन ट्यूमर हाँ चांगला ने ट्रीटेबल आजा रहा है डोक्टर साइबर ने फ्रेडियो सरजरी शी आणखी काय काय वईशिष्टे के खास्तियत अपलेल अची आणखी काय सांगता है हूँ जसा आपन अत्तास बूलो कि बाकी सिस्टम चा तुलने मदे रियल टाइ अपन टाक तो जिए 2 x 5 mm साइज चोड़ियास ताथ आणि त्या फिडूल चा मोमेंड ने अपन त्या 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 ट्यूमर ला रियल टाइम मदे ट्राइक कुरून रिटमेंट तो खास वेशिष्टी है सिस्टम अचा या नंतर मला प्रोस्टेट कैंसर विशे जानों गय डर्परोस्टेट कैंसर शाओ पाष्टाइज पाष्चाइब ते देश खूया है कूफ जास्ता कौमन कैंसर है कूब मझे असा, हमन तरकी वन इन 10 तोब बीक नंटाब कीContra, वहते प्रोपोर्शन रहा रहात मते प्रामूक्य यह रिडियो शर्जरी प्रमकर नॉन इन्वेजी। चेल etaแ 폭ड की प्रकार्च इंप्रफ रिजो कंभारी के ब्रोस्टेट, यह दो किस UN वें चेले लिए अज कोड़ां चकरती दीत्यान稱 तर इथे जवा आपन हाई डोस रेडिशन देतो है तो ब्लाडर और रेक्टम ला डोस जाएला नको कमित कमित डोस गेला हुआ तया मुझे अचुक तरीट्मेंट होने प्लस मुवमेंट होना मुझे ब्लाडर मदे मुट्र बहरला नंतर तो मुट्रा शाय एक्सपांड होना एक्स्ट्रा शाय पॉजिशेंटी निए रिटम बाजुन अले तेया लोकस मुवमेंट ला रियल टाइं ट्रैंकेंग करूं डाय अधर वादेट्मेंट के ले अधरिड़ोएज क्या हुदा कि यह मुवमेंट एंकंपास करेला आमी जशनरली एक्स्ट्रा वॉल्युम टे प्रोस्टेट ट्रीट चा आजो बाजो चा प्रोस्टेट ट्रीट होते पन त्या मुझे ब्लाडर ला एक्स्टा दोज जातो रेक्टम ला एक्स्टा जो नको आए तो ही आता यंतरना ही साइबर नेफ सिस्टम कि वही रोपोटिक रियल-time ट्रैकिंग असलिया मुझे अपले प्रोस्टेट लंग लंग ट्यूमर तो खुब जासता हलतो हो आणि आपन कंटिन्यूस ब्रीट करतो लंग ट्यूमर मंझे अर्ली लंग ट्यूमर मनता कि वा लंग मेटास्टासिस आहे जाला सरजरी चाहे बजे अपन रिडियू सरजरी नॉन इन्वेजव पद्देने दि अंत्र द्याना द्यूमर मेटा सुद्धा लंग अप्टिमाइज ट्रीटमें या तंत्र द्याना द्वारे लंग ट्यूमर ची शड़ो बोगुन AI अर्टिफिचिन इंट्लीन त्वारे रिडियोमिक्स वा पर करूं साइबने ट्रैक करूं ट्रीट करता अग त्याम पर गो अन्हां थे अपर अपर उप प्रूंट करते ल है आप लीवर मदला ट्यूमर परत अहलु शकतो खुब अपन लिवर हाय यूनिक है कि लिवर त्यूमर त्टीश अपर दिसु शकत नहीं जसा लंग ट्यूमर्र अच्र में प्रश्टेक में आपन दिसतो श्यू प्रोस्टे आणि या डोम लाइक वेगड़ा वॉल्यूम बनुंद पन अमचे मेडिकल फिजिक्स टीम असता त्या त्या आप त्याना सिस्टम ला सांगुन कि या प्रकार या पन ट्राइक करू शकतो कानी सिस्टम तहला पन ट्राइक करू अपले ला एवन विदाओ पुडिंग या सठी किती महातवाच जाता जाता एक तो अग्धी हाफार महातवाच प्रशना है करनकी अगेन सरजरी मतला कि आपले ला अनस्थेशा फिटनेस, मेडिकल फिटनेस, पेशेंट अडमिट होनार टायेट साफ फिटनेस लागनार मग रिकावरी टाइम लागनार है सगर प् इतका मिनिममम फिटनेस जरी असे तरह आपन पेशेंट ला ओपीडी बेसेस वर रेडियो सरजरी कुछला ही भागाला करू शकतो आफकोर्स कई पर्टिगोलर ब्लड टेस्ट चे वगएरे बार एक सारी गोस्टी एक फिटनेस तरह हो शकतो पन प्रामुक क्याने मेजर फि तुम्हीं जर्डॉक्टर अना तुम्हाला भीटाईचा असे तांसा मार्गदर्शन तुम्हाला यह विशे घ्याईचा सेल तर खाली जे स्क्रीन वर नंबर दिले और तासा सोचल मीडिया हैंडिल्स रूबिहौल क्लीनिक होस्पिटल से दिले ले आहे ते तुम्हीं तु कि अना तुम्हाल कि अना चालguy तुम्हाल